हेलो सो आज के स्लाइड में हम देखेंगे कि Venus यानी शुक्र ग्रह को morning star तथा evening star करके संबोधित क्यों किया जाता है। तो अगर हम सोलर सिस्टम को देखें अर्थ और अर्थ के बाद इनर ऑर्बिट में Venus है और उसके बाद मरकरी और सन है। तो Venus हमारे ऑर्बिट के, हमारे अर्थ के ऑर्बिट के अंदर में है। Venus अर्थ से फास्टर रोटेट करता है, रिवॉल्व करता है सन के आगे, और इसलिए कभी तो वो अर्थ के आगे चल रहा होता है और कभी वो अर्थ के पीछे चल रहा होता है। ये देखिए, ये अर्थ के पीछे आ गया और फिर ये धीरे धीरे आगे निकल गया। फिर रोटेशन में फास्ट होने की वजह से फिर एक समय ऐसा आएगा जब ये वापस अर्थ के पीछे आ जाएगा। ये पीछे आ गया। इसकी वजह से ये इफ़ेक्ट जनरेट होता है कि Venus कुछ मंथ्स ऑफ द ईयर, कुछ महीनों में साल के धरती पे ऐसे दिखाई पड़ता है कि उस सूर्योदय से पहले दिखाई पड़ता है और तब उसे morning star बुलाया जाता है, और कभी-कभी वो सूर्यास्त के बाद दिखाई देता है, तब उसे evening star बुलाया जाता है। और ऐसा भी समय आता है जब Venus बिल्कुल विलुप्त हो जाता है और दिखाई नहीं पड़ता है धरती से। अब हम इसे समझने की और बारीकी से कोशिश करते हैं। ये अर्थ पे स्टेशनरी ऑब्जर्वर यदि है और अर्थ रोटेट कर रही है, तो जब अर्थ रोटेट कर रही है और Venus अर्थ से पीछे चल रहा है तो उस समय तो वो evening star की तरह दिखाई पड़ेगा, ये सनसेट के बाद कहीं पे दिखाई पड़ेगा। और जब अर्थ के आगे चल रहा होता है Venus, तब वो morning star की तरह दिखाई पड़ता है।